लों का खून चुछा रिश्वतें काईन तुम समाजवाद और देश की नाम पर एक करें को समाजवाद हमारे देश में समाजवाद कहा है हमारे देश में तो अफसरवाद है जाजपादवाद है कुरसीवाद है अरे समाजवाद तो तब आएगा जब आप अपने वोट की ताकत मैसूस करेंगे ये जो वोट है ना ये कागस का टुकड़ा नहीं है कि डब्बे में डाला और चल दिये ये वोट तुमारे परिवार तुमारे देश उसकी उनती की परची है ये तो दो धारी तलवार है जो दोने तरफ से काटती है ठीक जगा पड़े तो देश खुशाल और गलत जगा पड़े तो देश का सत्यानाश अरे भाईयों हम तो आप से एक सवाल पूछते हैं जब आप अपनी बहन या बिटिया की शादी तैय करते हैं तो पहले अच्छा लड़का ढूलते हैं अच्छा खांदान देखते हैं उसके गुन यह वोट तो भरोसे मंद और इमांदार को देना चाहिए मगर आप लोग क्या करते हैं बेशते हैं आपना वोट वोट का ब्लैक मार्किट करते हैं जिसने ज़्यादा पैसे दिया वोट तो ऐसे बाठते हो जैसे वोट सबक पर मिलता है कभी किसी दोस्को दे दिया कभी अरे हम तो कहते हैं जो वोट बेचता है वो भी वहिमान है जो वोट खरिदता है वो भी वहिमान है तो फिर किस मूँ से हमें वहिमान कहते हो हाँ अरे अगर बहिमान लोग सरकार बनाएंगे तो सरकार तो बहिमान बनेगी तो फिर चिलाते काई को कि डाउन डाउन मुर्दाबाद जिस दिन तुम वोड़ खरीदने वालों को अपनी चौकट से दक्का मार कर बाहर निकाल दोगे उस दिन ये सब कुछ ठीक हो जाएगा अब देखो हमारे इन उपमक मुंत्रियों को इन बहिमानों को किसने बेजा यह आपी की लोगों के बेज़ो है ना अब यह बहिमानी नहीं करेंगे तो क्या करेंगे आज से पांस साल बाद जब इनको इलेक्शन लड़ना पड़ेगा तो यह पैसा कहां से लाएंगे अरे यह कहता है 15 करोड कोई 16 आप जनते हमने कितना कमाया है अग्यूर करोड कि अगरश करोड कमाया हैो इतने ऊसल्भ मैं कितने क्रोड कमाये होंगे है हिसाब लगा सकते हैं अपर जब हमारा हिसाब नहीं लगा सकते तो उन लोगा rappelle साकते हैं हम, हम हम भी मिलकर इसाब मांगेंगे क्यों क्योंकि अब क्योंकि अब हमें पता चल चुका है कि ये रुपया ये पैसा कमाने का तरीका कौन से रास्ते से होता है बैमानी का पैसा किस रास्ते से कमा जाता है ये अब हमें पता चल चुका है आप लोग कहते हैं कि हम बैमान हैं हाँ आप क्या कहते हैं कोई कहता है इमानदारी के परगंबर है मगर हम क्या है हम बैमान है हम भी जानते हैं आप भी जानते हैं लेकिन ये नहीं बोलेंगे सुन लिया आप लोगों ने क्योंकि हम इनका अकच्छा चिठा जानते हैं ना इनका बांडा फोड सकते हैं इसलिए तो हम इन बैमानों के मुखिया बन गए पर हमारी बैमानी की कमाई गई कहा है क्या हम निगल गए अरे हराम का पर पर उन इमानदार लोगों की जैजैकार करो उनी को वोट दो उनी की सरकार बनाओ और लोगतंतर के हाथ मजबूत करो पर वो इमानदार लोग भीक का प्याला लेकर वोट मांगने के लिए तुम्हारे दरवज्जे पर नहीं आएंगे अरे तुम्हें जाना पड़ेगा उनके दरवज्जे पर अपना वोट लेकर और उनसे बिनती करनी पड़ेगी कि हमारा वोट सुईकार करो वो देखी आपके सामने बाल मुकुन त्रिपाठी खड़े आदी जवाने कल्याने आप लोगों में यही तो खारावी है कोई बड़ी बड़ी बाते करे मीटी मीटी अच्छी अच्छी बाते करे आप धना धन तालिया बजाना शुरू कर देते हैं सुनकर खुश हो जाते हैं ये तालिय बजाना बंद करो ये तालिय बजाने का वकत नहीं है उस बैंक के मलॉकरों की जाबियां पासट करोर बैंक में है आप को कि हम बहिमान है दिश्वत खोर है दुखे बाज है बोलो अगर लोगों को कुर्सी बर बिठाने का हक आप लोगों के पास है तो उनको कुर्सी से घसीट कर नीचे फैकने का हक भी ताकत भी आप लोगों के पास होनी चाहिए